परिचय पिता जी, ये पार्क तो बहुत ही सुन्दर है, यहाँ पर आनंद लेने के लिए बहुत से जूले और राउंड्स हैं, मेरे मित्र भी तती दिन यहाँ आते हैं मुझे पता था कि तुम्हें ये पार्क अवश्य पसंद आएगा, इसलिए आज में तुम्हें यहाँ लेकर आया हूँ धन्यवाद पिता जी बहुत अच्छी बात है अच्छानक भूकम पा जाता है क्या तुम ठीक हो बेटा? हाँ पिता जी, मैं ठीक हूँ क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ? हाँ, हाँ, बिल्कुल भूकम कैसे आते हैं? और ये इतने अधिक विनाशकारी कैसे हो जाते हैं? बेटा, जब प्रित्वी के भीत्री भाग में चट्टाने की सकती हैं, तो उनके कारण भूकम पाते हैं इस अचानक होने वाली गती के कारण आघात तरंग प्रिष्ट पर आती हैं, ये तरंगे प्रित्वी के प्रिष्ट के अनुदिष चलती हैं, और बहुत क्षती पहुंचाती हैं जी पिता जी, अब मुझे समझ में आ गया और मैं इन तरंगों के विशे में और जानना चाहता हूँ. ठीक है वेटा, मैं तुम्हें बताऊंगा. बच्चों, आज हम तरंगों के विशे में और पढ़ेंगे. उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. तरंग गती को परिभाशित करना. अनुप्रस्थ और अनुदैर्थित तरंगों में अंतर स्पष्ट करना. प्रगामी चाल में विस्थापन संबंध का मुल्यांकन करना. प्रगामी तरंग की गती की गणना करना. तरंगों के अतिव्यापन को समझना. तरंगों के परावर्तन के विशे में जानना. आप्रगामी तरंगों को परिभाशित करना. स्पंदों को समझना. डौपलर प्रभाव का विशलेशन करना. परिभाशा तरंगों के द्वारा बिना तरविकी आयतंचाल के उर्जा का इस्थानांतरण संभव होता है। दूसरे कण में पहुचाई जाती है। एक पत्थर का पानी में गिरना, एक लड़के का किसी से बात करना। भूकम्प ये तरंग गती के कुछ उधारण है। इस पार्ट में हम यांतरिक तरंग गती के विशे में पढ़ेंगे। इन तरंगों को प्रत्यास्थ तरंगें भी कहते हैं अनुप्रस्थ और अनुदेर्थ तरंगें। अनुप्रस्थ तरंग वो तरंग होती है जिसमें माध्यम के सभीकन अपनी माध्य सामयावस्था पर तरंग संचरण की दिशा के अभिलंबवत दिशा में सरल आवर्ती गती करते हैं। अनुदेर्थ तरंग गती वो तरंग गती होती है जिसमें माध्यम के प्रतककन तरंग संचरण की दिशा के अनुदिश अपनी माध्य स्थितियों पर सरल आवर्त गती करते हैं। आईए अनुप्रस्थ तरंगों और अनुदेर्थ तरंगों में अंतरसंजें। एवं द्रोनियों यानि गर्तों के रूप में गमन करती हैं। अनुप्रस्थ तरंगों किसी भी माध्यम में बन सकती हैं। केवल अप्रतक्ष रूप से निरुपित की जा सकती हैं। अनुप्रस्थ तरंगें द्रोवी कृत की जा सकती हैं। जबकि अनुदेर्थ तरंगें द्रोवी कृत नहीं की जा सकती। प्रगामी चाल में विस्थापन संबंद प्रतेक्षण में विस्थापन समय फलन वो सिक्षण पर तरंग की आकृती बताता है। ये उस अवस्थिती पर माध्यम के निर्मान की गती का भी वणन करता है। जया वक्रिये संचरित होती तरंग को निमनानुसार वर्णित किया जा सकता है। य बराबर ए साइन के एक्स घटा ओमेगा टी जहां य बराबर स्थिती एक्स और समय टी के फलन के रूप में विस्थापन है। ए बराबर तरंग का आयाम। ओमेगा बराबर तरंग की कोण ये आवरित्ती। के बराबर कोण ये तरंग संख्या। आयाम। ए माध्यम के निर्मानकों का उनकी सामय वस्था से अधित्तम विस्थापन प्रदशित करता है। ये तरंग का आयाम कहलाता है। तरंग देर्थ समान कला वाले दो बिंदों के बीच नियुनतम दूरी तरंग का तरंग देर्थ कहलाती है, जिसे प्राया लेमला दौरा निरूपित किया जाता है। सरलता के लिए हम कह सकते हैं कि किसी तरंग में दो क्रमिक तुंगों या द्रोणियों के बीच की दूरी तर अवर्थकाल तरंग के दोलन का आवर्थकाल वो समय होता है जो एक एलिमेंट एक पूर्ण दोलन पूरा करने में लेता है, एक संचारित तरंग की चाल, सभी प्रगामी तरंगों के लिए एक सामान संबंध निम्न रूप में व्यक्थ है, वी पराबर लेमला बटे टी माध्यम के किसी निर्मान द्वारा एक पूर्ण दोलन हे तो अविक्षित समय में तरंग पैटन, तरंग के तरंग देर्द के बड़ाबर दूरी तै करता है तानित डोरी पर एक अनुप्रस्थ तरंग की चाल माना की एक डोरी को दो द्रण टेकों के बीच ताना गया है यदि डोरी को चुटकी से खींचते हुए थोड़ा फिस्थापित किया जाता है तो डोरी की लंबाई के अनुदिश एक निश्चित वेग के साथ एक उभार संचरण करता है उभार के संचारण का वेग डोरी के तनाव और द्रविमान प्रती इकाई लंबाई पर निर्भर करता है तानित डोरी पर संचरन करने वाले विक्षोप का वेग निम्ना अनुसार व्यक्त है C बराबर वर्गमोल T पटे म्यू जहां T बराबर डोरी में तनाओ म्यू बराबर द्रविमान प्रती इकाई लंबाई अब एक सिरे पर स्थिर की गई डोरी के दूसरे सिरे पर एक भार लटकाते हुए इसे तानित किया जाता है डोरी में तनाओ डोरी के प्रतियस्थता गूं और जड़त्व से संबंदित है तानित करने पर वेग निम्न रूप में व्यक्त होता है C बराबर वर्ग मूल T बटे पायार वर्ग रोब जहां R बराबर डोरी की तृच्या रोब बराबर समकरी का घनत्व एक अनुदैर्द तरंग की चाल एक अनुदैर्द तरंग के संचरन कवेग माध्यम की प्रतियस्थता तथा घनत्व पर निभर करता है तरंग वेग पराबर वर्ग मूल प्रत्यास्थ मौडुलस बटे घनत्व तरंगों के अध्यारोपन का सिध्धांत तरंगों के अध्यारूपण के सिध्धान्द के अनुसार माध्यम में किसी बिंदू पर एक साथ कारी करने वाली तरंगों के कारण विस्थापन उनमें से प्रतेक द्वारा प्रिथक रूप से कारी करने के कारण विस्थापन साधिशों का सधिश्योग होता है आईए एक उधारन देखें एक दूसरे के निकट आते दो इस्पंदों पर विचार करें जब इस्पंद एक दूसरे को पार करते हैं तो वे संयुक्त होकर एक परिणामी इस्पंद बनाते हैं एक दूसरे को पार करने के बाद विप्पुना इस तरह स्वतंत्र रूप से गमन करने लगते हैं जैसे कुछ ना हुआ हो। इससे तरंगों के अध्यारोपन की निम्न तीन महतपून स्थितियों का पता चलता है। समान आवरिती की दो तरंगें समान वेक के साथ समान दिशा में चलती हैं। इससे तरंगों के व्यक्तिकरण की घटना होती है। सद्रिश्य आवरित्यों तथा आयामों वाली दो तरंगें विप्रेती दिशाओं में समान चालों से एक यही पत के अनुदेश गमन करती हैं। इससे आप्रगामी तरंगें उत्पन होती हैं। अल्प भिन आवरित्यों वाली दो तरंगें समान वेक के साथ समान दिशा में चलती हैं। इससे विसबंदों की परिगटना होती है। तरंगों का परावर्तन। जब कोई तरंग किसी द्रण परिसीमा से टकराती है, तो ये पूनता परावर्तित हो जाती है। और यदि परिसीमा द्रण नहीं है, तो आपतित तरंग का एक भाग परावर्तित हो जाता है। और कुछ भाग दूतिय माध्यम में पारगमित हो जाता है। आईए एक उधारण देखें। एक स्पंद एक दानित डोरी के अनुदिश गमन करता है और परिसीमा त्वारा परावर्तित हो जाता है। और परिसीमा पर हर समय विक्षोप का विस्थापन शुन ही होता है। जब परिसीमा नहीं होती तो परावर्तित तरंग की आकृती और कला आपतित तरंग के समान होती है। स्थेतिक आप्रगामी तरंगें विप्रीद दिशाओं में कमन करने वाली दो एक समान प्रगामी तरंगों के अध्यारोपन त्वारा निर्मित परिणामी तरंग आप्रगामी तरंग कहलाती है। प्रस्पंद कुछ बिंदूओं पर विस्थापन अन्य बिंदूओं की अपेक्षा सदैव अधिक्तम होता है। ये बिंदू अधिक्तम आयाम के साथ कमपन करते हैं और प्रस्पंद कहलाते हैं। दो क्रमिक प्रस्पंदों के बीच की दूरी लेमला बटे दू होती है। निस्पंद कुछ बिंदूं पर विस्थापन सदैव शून होता है। ये बिंदू जो सदैव स्थेतिक रहते हैं निस्पंद कहलाते हैं। दो क्रमिक निस्पंदों के बीच की दूरी लेमला बटे दू होती है। ये प्रेक्षित किया गया है कि एक निस्पंद और निकटस्थ प्रस्पंद के बीच की दूरी लेमला बटे चार होती है। विस्पंदें जब लगभग समान अवृत्ती तथा समान आयाम की दो ध्वनिया एक साथ उत्पन होती हैं, तो परिडामी ध्वनी में एकांतर उच्छिस्थ और अल्पिस्थ होते हैं। नेमित अंतरालों पर ध्वनी का एकांतर उतार चड़ाओ होने की ये परिखटना विस्पंदे कहलाती हैं। प्रती सेकंड सुनी जाने वाली विस्पंदों की संख्या विस्पंद आवरिती कहलाती हैं। विस्पंदे केवल तब सुनी जाती हैं जब दो ध्वनी कारी निकायों की आवरित्व में अंतर दस से अधिक नहीं होता। ऐसा श्रवण निरंतर्ता के कारण होता है प्रतिक तीव रिध्वानी से अगली तीव रिध्वानी तक का समय एक विस्पंद काल कहलाता है उधारण आईए विस्पंद का एक उधारण देखें एक साथ बजाय जाने पर एक ट्यूनिंग फॉर्क और एक वायू स्थंभ एक क्यावन डिग्री सेल्सियस पर एक सेकंड में चार विस्पंदें उत्पन करते हैं वायूस्तंब का तापमान खटा कर 16 डिग्री सेल्सियस कर दिये जाने पर वही टूनिंग फॉर्क एक फिस्पंद प्रतिसेकंड उत्पन करता है। टूनिंग फॉर्क की आवरिती निर्धारित करें। आईए इसका हल देखें। जब वायूस्तंब का तापमान कम किया जाता है तो वायूस्तंब में ध्वनी की चाल कम हो जाती है। चूंकि वी बराबर यू बटे लेमला इसलिए वी घड़ता है। चूंकि निम्नतर तापमान पर विस्पंद प्रतिसेकंड की संख्या कम है। इसलिए हम ये निशकर्श निकालते हैं कि वायुस्तंभ की आवरित्ती ट्यूनिंग फॉर्क की आवरित्ती से अधिक है। माना ट्यूनिंग फॉर्क की आवरित्ती वी है, तो 51 डिग्री सेल्सियस पर वायुस्तंभ की आवरित्ती एन जमा चार। सोले डिग्री सेल्सियस पर वायुस्तंभ की आवरित्ती एन जमा एक दिये गए मानों की गरना करने पर हम पाते हैं कि ट्यूनिंग फॉग की आवरित्ती पचास हार्ट्स है डॉपलर प्रभाव ध्वनी का स्रोत, प्रेक्षक तथा माध्यम की आपेक्षिक गती में होने पर ध्वनी की आवरित्ती में आभासित होने वाला परिवर्तन डॉपलर प्रभाव कहलाता है आईए विभिन स्थितियों में ध्वनी की आभास या वरित्ती पर चर्चा करें स्थिती एक सुरोध गतिशील, प्रेक्षक स्थेर, माध्यम स्थेर माना की सुरोध और प्रेक्षक को वी दूरी से प्रथक किया गया है, जहां वी ध्वनी का वेख है माना की सुरोध से उस सर्जित ध्वनी की आवरित्ती नियू है अब सुरोध प्रिक्षक की ओर Vs वेक से चलना आरंब करता है ये देता है गर्णा करने पर हम पाते हैं कि इसलिए क्योंकि ध्वानी का सुरोध प्रिक्षक की ओर पढ़ता है इसलिए आभासी आवरिती निव डैश वास्तविक आवरिती निव से अधिक हो जाती है यदि सुरोध प्रिक्षक से दूर जा रहा है तो आभासी आवरिती निम्न द्वारा व्यक्त होगी निव डैश बराबर V बटे V प्लस Vs गुणे निव स्थिती दो प्रिक्षक गतिशील, सुरोध स्थिर, माध्यम स्थिर प्रिक्षक सुरोध की ओर V नौट वेक से चलता है एक सकेंड में प्रिक्षक V जमा V नौट दिग स्थान खिरने वाली तरंगें प्राप्त करता है इकाई दूरी में तरंगों की संख्या बराबर नू बटे V आभासी आवरित्ती, नू डबल डैश पराबर V जमा V नौट बटे V गुणे नू यदि प्रिक्षक सुरोध से दूर जा रहा है तो आभासी आवरित्ती निम्न द्वारा व्यक्त होगी नू डबल डैश पराबर V घटा V नौट बटे V गुणे नू इस्थिती तीन, जब सुरोध और प्रिक्षक दोनों ही एक दूसरे की ओर गतिशील है तो आभासी आवरित्ती निम्न द्वारा व्यक्त होगी नू डबल डैश पराबर V जमा V नौट बटे V घटा Vs गुणे नू यदि स्रोध और प्रिक्षक दोनों ही ध्वानी की दिशा में चल रहे हैं तो नू ट्रिपल डैश बराबर V घटा V नौट बटे V घटा Vs गुणे नू क्या आप चांते हैं व्यांत्रिक तरंग सामगरी माथ्यम में उत्पन्न विक्षोब होता है जो अपनी स्वयम की प्रकृती में किसी परिवर्तन के बिना एक नियत चाल के साथ माथ्यम में गमन करते हुए उर्जा और समवेग इस्थानांद्रेत करता है जल के प्रिष्ट पर से पवन कुजरने के कारण घर्शन बल उत्पन होने से जल में लहरें बनती हैं पवन की प्रबलता, पवन प्रवाह की दूरी और हवधी की लंबाई यानि निर्खात इसका निर्धारन करते हैं कि लहर कितनी बड़ी होगी तूफानों के समय निम्नवायुदाब तथा अभी तटिये पवने एक तूफान प्रोतकर्ष यानि महोर मी उत्पन कर सकते हैं जो तटपर जलिस्तर को समाने समुद्रिस्तर से अनेक मीटर उचा उठा सकता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं तरंग गती को विक्षोप के एक प्रकार के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जो माध्यम के कड़ों की उनकी माध्य स्थितियों से दोहराए जाने वाले आवर्ति कमपनों के कारण होता है अनुप्रस्थ तरंग वो तरंग होती है जिसमें माध्यम के सभी कण अपनी माध्य सामय अवस्था पर तरंग संचरण की दिशा के अभी लंबवद दिशा में सरल आवर्ति गती करते हैं अनुदेर्थ तरंग गती वह तरंग गती होती है जिसमें माध्यम के प्रिथककन तरंग संचरण की दिशा के अनुदिश अपनी माध्य स्थितियों पर सरल आवर्त गती करते हैं तरंग देर्थ सवान कला वाले दो बिंदूओं के बीच निवनतम दूरी तरंग का तरंग देर्थ कहलाती है एक अनुदेर्थ तरंग के संचरण का वेग माध्यम की प्रत्यास्थता तथा घनत्व पर निर्भर करता है माध्यम में किसी बिंदू पर एक साथ कारे करने वाली तरंगों के कारण विस्थापन उनमें से प्रतेक द्वारा प्रथक रूप से कारे करने के कारण विस्थापन साधिशों का सधिश्योग होता है विप्रेद दिशाओं में कमन करने वाली दो एक समान प्रगामी तरंगों के अध्यारोपन द्वारा निर्मित परिणामी तरंग हा प्रगामी तरंग कहलाती है नियमित अंतरालों पर ध्वनी का एकांतर उतार चड़ाओ होने की ये परिखटना विस्पंदें कहलाती है